Welcome back to clean news MP. चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें।
मध्य प्रदेश व्यवसायिक परीक्षा मंडल ने ग्रुप दो भर्ती परीक्षा अधिसूचना जारी की। मध्य प्रदेश सरकारी नौकरी के इच्छुक उम्मीदवारों के लिए काम की खबर है। मध्य प्रदेश राज्य सरकार के विभिन्न विभागों में समूह दो, उपसमूह दो के अंतर्गत सहायक लेखाधिकारी, लेखापाल, उप अंकेक्षक एवं समकक्ष पदों पर भर्ती के लिए योग्य उम्मीदवारों के चयन हेतु आयोजित की जाने वाली संयुक्त भर्ती परीक्षा 2022 की अधिसूचना और नियम पुस्तिका जारी कर दी है। मंडल द्वारा जारी अधिसूचना के मुताबिक इन पदों पर भर्ती के लिए परीक्षा का आयोजन 18 और 19 नवंबर 2022 को किया जाएगा। परीक्षा भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर और सतना शहरों में बनाए गए परीक्षा केंद्रों पर की जाएगी। हालांकि एमपीपीईबी ने भर्ती परीक्षा अधिसूचना में रिक्तियों की संख्या की घोषणा फिलहाल नहीं की है। हायर सेकेंडरी स्कूलों के लिए शिक्षकों की भर्ती प्रक्रिया कल से हुई शुरू। मध्य प्रदेश में शिक्षक भर्ती का इंतजार कर रहे लोगों के लिए बड़ी खबर सामने आई है। दरअसल स्कूल शिक्षा विभाग रिक्त पदों पर भर्ती के लिए कल से भर्ती प्रक्रिया शुरू हो रही है। कल से हायर सेकेंडरी स्कूलों के लिए टीचर्स की भर्ती प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। वहीं मिडिल स्कूल के लिए टीचर्स की भर्ती छह अक्टूबर से भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। सीएम शिवराज बोले, बारहवीं में सत्तर प्रतिशत अंक लाने वाले गरीब परिवार के विद्यार्थियों की फीस सरकार भरेगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने शुक्रवार को भोपाल के लाल परेड ग्राउंड में मेधावी छात्र छात्राओं को लैपटॉप के लिए राशि का वितरण किया। इस अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि सरकारी स्कूल के छात्र छात्राएं शिक्षा के क्षेत्र में कमाल कर रहे हैं। सीएम ने कहा कि बारहवीं कक्षा में सत्तर प्रतिशत अंक लाने वाले छात्र छात्रा के माता पिता की सालाना आय छह लाख से कम है तो उसकी उच्च शिक्षा की फीस सरकार भरेगी। Mahakoshal और विंध्य में भाजपा का रहा दबदबा। विधानसभा चुनाव से पहले हो रहे नगरीय निकाय के चुनाव को काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा था। भाजपा और कांग्रेस के नेता इस हिसाब से ही चुनाव प्रचार में जुटे थे। छियालीस निकायों के परिणाम शुक्रवार को घोषित हुए। Mahakoshal और विंध्य क्षेत्र में भाजपा का दबदबा रहा है। मालवा और निमाड़ में भी भाजपा आगे रही है। कुल मिलाकर देखा जाए तो परिणाम भाजपा के पक्ष में और कांग्रेस को सतर्क करने वाले हैं। जबलपुर में भंवरताल के पास बनेगी तीसरी मल्टीलेवल पार्किंग। शहर में तीसरी मल्टीलेवल पार्किंग बनाने का रास्ता भी साफ हो गया है। मल्टीलेवल पार्किंग भंवरताल पार्क के समीप बनाई जाएगी। ये निर्णय गुरुवार को Jabalpur smart city company limited के सह चेयरमैन और कलेक्टर डॉक्टर इलिया राज टी की अध्यक्षता में आयोजित समीक्षा बैठक में लिया गया है। इस दौरान कलेक्टर ने संस्कृति theatre, cultural street, Bhanwartal park के लिए एवं आसपास के क्षेत्रों में चार पहिया वाहनों की पार्किंग की समस्या को देखते हुए भंवरताल पार्क के समीप पूर्व से चयनित स्थान पर मल्टीलेवल कार पार्किंग का निर्माण कराने की सहमति प्रदान कर दी है।
प्रमुख सचिव ने तय की अवधि, जुलाई 2023 में बनकर तैयार होगा फ्लाईओवर। मदन महल से दमोह नाका के बीच बन रहा फ्लाईओवर जुलाई 2023 में तैयार हो जाएगा। लोक निर्माण विभाग के प्रमुख सचिव नीरज मंडलोई ने इसकी समय सीमा तय कर दी है। निरीक्षण के दौरान अफसरों को उन्होंने तय सीमा में काम पूरे करने के निर्देश दिए थे। इसके बाद लोक निर्माण विभाग के अधिकारी भी दावा कर रहे हैं कि तय सीमा में फ्लाईओवर बनकर तैयार हो जाएगा। फिलहाल फ्लाईओवर का पचास प्रतिशत ही काम हो पाया है। दावे के मुताबिक अगले दस माह में शेष पचास प्रतिशत काम पूरा होना कठिन प्रतीत हो रहा है। करीब सात किलोमीटर लंबा यह फ्लाईओवर शहर की बड़ी आबादी के लिए यातायात को सुगम बनाएगा। हिंदी में इंजीनियरिंग की पढ़ाई अभी सिविल और मैकेनिकल ब्रांच के लिए ऑफर। राष्ट्रीय शिक्षा नीति के तहत अब इंजीनियरिंग की पढ़ाई हिंदी भाषा में भी होगी। इसके लिए विभाग ने किताबें भी उपलब्ध करा दी है। इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक में नव प्रवेशित विद्यार्थियों को प्रवेश लेने के दौरान हिंदी या अंग्रेजी भाषा में पढ़ाई करने का विकल्प चुनना होगा, ताकि उसके हिसाब से पढ़ाई कराई जा सके। प्रदेश के शासकीय तकनीकी संस्थानों में अलग अलग ब्रांच में हिंदी माध्यम से पढ़ाई कराने की तैयारी की गई है। शासकीय जबलपुर इंजीनियरिंग कॉलेज में मैकेनिकल और सिविल ब्रांच में प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों को हिंदी में अध्यापन की व्यवस्था दी गई है। मध्य प्रदेश को 14 लाख लंपी वैक्सीन मिली, पशुओं का टीकाकरण शुरू। पशुओं को लंपी रोग से सुरक्षित रखने के लिए मध्य प्रदेश को केंद्र सरकार ने 14 लाख गोट पॉक्स वैक्सीन मिल गई है। पशुपालन विभाग ने इंदौर, भोपाल, ग्वालियर, उज्जैन को केंद्र बिंदु मानकर टीकाकरण भी शुरू कर दिया है। 33 लाख पशुओं को टीका लगाया जाना है। इसके लिए पशु चिकित्सकों को वर्चुअल प्रशिक्षण दिया जा रहा है ताकि टीकाकरण में देरी न हो। वहीं पशुपालन संचालनालय से साफ कर दिया गया है कि अभी तक भैंस वंशीय पशुओं पर इस रोग के लक्षण दिखाई नहीं दिए हैं, इसलिए पशुपालक घबराए नहीं। इंदौर सहित मध्य प्रदेश के 11 निकायों को मिलेगा स्वच्छता पुरस्कार। केंद्र सरकार द्वारा कराए जाने वाले स्वच्छ सर्वेक्षण में हर वर्ष की तरह मध्य प्रदेश फिर एक बार स्वच्छता के कीर्तिमान स्थापित करने जा रहा है। प्रदेश के 11 नगरीय निकायों को स्वच्छता के राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। इंदौर को स्वच्छता में श्रेष्ठता के लिए राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू सम्मानित करेंगी। यह कार्यक्रम दिल्ली के ताल कटोरा स्टेडियम में होगा। बिलासपुर से इंदौर के बीच 3 अक्टूबर से शुरू होगी विमान सेवा। बिलासपुर और इंदौर के बीच 3 अक्टूबर से हवाई सेवा प्रारंभ हो रही है। अलायंस एयर विमानन कंपनी यह सुविधा अंचल वासियों को देने जा रही है। 3 अक्टूबर से बिलासपुर इंदौर के बीच विमान सेवा की शुरुआत हो रही है। अंचल वासियों को यह सेवा सप्ताह में 4 दिन उपलब्ध होगी। इसका संचालन अलायंस एयर कंपनी करेगी। बिलासपुर, जबलपुर, इंदौर और ग्वालियर के लिए कनेक्टिंग फ्लाइट है।
मध्य प्रदेश का जोरदार प्रदर्शन, एक स्वर्ण और चार कांस्य सहित पाँच पदक। गुजरात में शुरू हुए छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों के पहले दिन मध्य प्रदेश ने जोरदार प्रदर्शन किया है। मध्य प्रदेश ने एक स्वर्ण और चार कांस्य पदक जीतकर बेहतरीन शुरुआत की है। मध्य प्रदेश के एथलेटिक्स में तीन, कुश्ती व शूटिंग में एक एक पदक जीते हैं। गांधीनगर में चल रहे एथलेटिक्स के मुकाबलों में शुक्रवार को मध्य प्रदेश की सपना वर्मन ने महिला हाई जंप इवेंट में एक दशमलव आठ तीन मीटर कूद कर स्वर्ण पदक हासिल कर नया मीट रिकॉर्ड बनाया है। जबलपुर मंडल की दो और पमरे की 26 ट्रेनों के समय में हुआ बदलाव। कई ट्रेनों के रवाना होने और आने के समय में बदलाव कर दिया गया है। इसका असर आज से ट्रेनों के संचालन पर होगा। दरअसल रेलवे आज से ट्रेनों का नया टाइम टेबल जारी करने जा रहा है। इसमें जबलपुर मंडल की दो ट्रेन और पश्चिम मध्य रेलवे की 26 ट्रेनों के समय अवधि में बदलाव किया गया है। जबलपुर से हावड़ा जाने वाली शक्तिपुंज और अंबिकापुर इंटरसिटी का समय बदल गया है। शक्तिपुंज अब जबलपुर से रात ग्यारह बजकर चालीस मिनट के बजाय रात दस बजकर बीस मिनट पर रवाना होगी। कर्मचारियों के लिए अच्छी खबर, जल्द खाते में आएँगे इक्यासी हजार तक रुपए। केंद्र सरकार द्वारा कर्मचारियों को महँगाई भत्ते में वृद्धि कर बड़ी राहत दी गई है। दिवाली से पहले कर्मचारियों के वेतन में बम्पर वृद्धि देखने को मिलेगी। इसके साथ ही जल्दी ईपीएफओ के ब्याज का भुगतान किया जा सकता है। माना जा रहा है कि अक्टूबर महीने के अंत तक कर्मचारियों के खाते में ब्याज की राशि भेज दी जाएगी। दरअसल सरकार द्वारा सात करोड़ से अधिक ईपीएफ अकाउंट होल्डर्स के खाते में वित्तीय वर्ष 2022 के ब्याज का भुगतान करना है कि इस वर्ष के लिए ब्याज की राशि आठ दशमलव एक फीसदी की दर से भुगतान की जाएगी। साथ ही कर्मचारियों के खाते में इक्यासी हजार तक रुपए भेजे जाएँगे। बासठ हजार पाँच सौ रूपए में खरीद सकते हैं मुर्रा नस्ल की दो भैंस, सरकार दे रही है पिछहत्तर प्रतिशत तक अनुदान। अब मध्य प्रदेश की सरकार ने भी राज्य में पशुपालन और डेयरी फार्मिंग को प्रोत्साहित करते हुए मुख्यमंत्री डेयरी प्लस योजना की शुरुआत की है। इस योजना के तहत राज्य के किसान और पशुपालकों को मुर्रा भैंस की खरीद पर पचास फीसदी से लेकर पिछहत्तर फीसदी तक अनुदान दिया जाएगा। इस अनुदान का लाभ लेकर पशुपालक दो मुर्रा भैंस खरीद सकते हैं। त्योहारी सीजन में लुभावने ऑफर से सावधान, ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट से संभल कर करे खरीदारी। नवरात्र के साथ ही त्योहारी सीजन शुरू हो गया है। दशहरा और दीपावली तक ऑनलाइन और ऑफलाइन बाजार में जमकर खरीदारी की जाएगी। लोग अभी से इलेक्ट्रॉनिक सामान, मोबाइल और अन्य प्रकार के गैजेट की खरीदी विभिन्न ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट से कर रहे हैं। इसी बीच शहर में पिछले पंद्रह दिन में पांच ठगी के मामले सामने आ चुके हैं। साइबर पुलिस के अधिकारियों का कहना है कि सस्ते सामान के झांसे में आकर ठगी का शिकार होने से बचने के लिए अच्छी और सर्टिफाइड ऑनलाइन शॉपिंग वेबसाइट और ऐप से ही सामान खरीदें।
विवादों में परिवहन विभाग का यह चेक पोस्ट, सांसद के भतीजे पर लगे यह आरोप। मध्य प्रदेश के परिवहन विभाग का शाहपुर परिवहन चेक पोस्ट विवादों में है। BJP के सांसद ज्ञानेश्वर पाटिल के भतीजे गजेंद्र पाटिल ने इस चेक पोस्ट पर भारी लोगों के काम करने का आरोप लगाया है। वहीं चेक पोस्ट के प्रभारी ने गजेंद्र पर शासकीय कार्य में बाधा डालने की शिकायत कलेक्टर को की है, जिसे कलेक्टर ने एसपी को भेज दिया है। पेट्रोल पंप से ज्यादा एडवांस होगा EV charging station. Electric highway का काम तेजी पर है। वहीं अब सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने कॉन्सेप्ट ईवी चार्जिंग स्टेशन का अनावरण कर दिया है, जिसके बाद अब मान के चलिए दुनिया का सबसे बड़ा इलेक्ट्रिक हाईवे जल्द बनकर तैयार हो जाएगा। गडकरी ने ईवी चार्जिंग स्टेशन के कॉन्सेप्ट का खुलासा किया, जिसे national highway for electric vehicle द्वारा बनाया गया है। रेपो रेट में शून्य दशमलव पांच प्रतिशत की वृद्धि बढ़कर हुई पांच दशमलव नौ फीसदी, चौथी बार बढ़ेगी ब्याज दर। आरबीआई की मौद्रिक नीति की समीक्षा बैठक का तीसरा दिन था। इस दौरान रिजर्व बैंक द्वारा रेपो रेट में एक बार फिर से वृद्धि का ऐलान किया गया है। दरअसल रेपो रेट दर को शून्य दशमलव पांच प्रतिशत बढ़ाया गया है। वहीं अब रेपो रेट बढ़कर पांच दशमलव चार फीसदी से पांच दशमलव नौ फीसदी पहुंच गया है। रेपो रेट बढ़ने का एक तरफ जहां सीधा असर लोन पर लगने वाली ब्याज दर पर पड़ेगा, वहीं सभी तरह के लोन अब महंगे हो जाएंगे। बता दें, बीते तीन साल में रेपो रेट की वृद्धि अभी तक सबसे अधिक है। आठ अक्टूबर को CM शिवराज देंगे लाडली लक्ष्मियों को बड़ा तोहफा। सीएम चौहान ने 8 अक्टूबर को रविंद्र भवन सभागृह में लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 में महाविद्यालयों में प्रवेश ले चुकी बालिकाओं को प्रोत्साहन राशि के वितरण के राज्य स्तरीय कार्यक्रम की तैयारियों की समीक्षा की। साथ ही जिला स्तर पर हो रहे कार्यक्रमों के संबंध में भी बैठक में चर्चा हुई और इस योजना को प्रारंभ करने से लेकर अब तक अर्जित उपलब्धियों की छायाचित्र प्रदर्शनी भी लगाई जाए। साथ ही महिला एवं बाल विकास विभाग योजना अंतर्गत विभिन्न सफलता कथाओं का प्रकाशन भी तैयार करें। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं व सहायिकाओं ने विरोध में निकाली रैली। भारतीय मजदूर संघ आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका संघ ने प्रदेशव्यापी आह्वान पर शुक्रवार को जिले भर की आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं एवं सहायिकाओं ने 11 सूत्रीय मांगों को लेकर पहले गीता मानस भवन में धरना देकर सभा की, जिसके बाद गीता भवन से कलेक्ट्रेट तक विरोध रैली निकाली। इस दौरान आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं सहायिकाओं ने प्रदेश सरकार की वादा खिलाफी को लेकर जमकर नारेबाजी भी की। कलेक्ट्रेट पहुंचकर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के नाम भारतीय मजदूर संघ जिलाध्यक्ष विनीत दुबे और अखिल भारतीय आंगनबाड़ी कार्यकर्ता एवं सहायिका महासंघ जिलाध्यक्ष कृष्णा परमार के नेतृत्व में डिप्टी कलेक्टर सतीश राय को ज्ञापन दिया। अब तक पचास हजार करोड़ की राशि मंजूर, आंगनबाड़ी स्कूल समेत तिरपन लाख हुए लाभान्वित। आगामी विधानसभा चुनावों में 2023 से पहले प्रदेश की शिवराज सरकार का शासकीय योजनाओं पर विशेष फोकस बना हुआ है। CM शिवराज सिंह चौहान खुद योजनाओं की मॉनिटरिंग और समीक्षा कर अधिकारी कलेक्टरों को समय समय पर कामों में तेजी लाने के निर्देश दे रहे हैं। इसी कड़ी में मध्य प्रदेश में केंद्र की सबसे बड़ी योजनाओं में से एक जल जीवन मिशन का काम प्रगति पर है और अब तक तिरपन लाख से अधिक ग्रामीण परिवार को इसका लाभ मिल चुका है।
दस हजार नहीं, अब तीन हजार पाँच सौ घरों को ही मिल पाएगा चौबीस घंटे सातों दिन पानी। स्मार्ट सिटी परियोजना के तहत एरिया बेस्ड डेवलपमेंट में शामिल शहर के दस हजार घरों को चौबीस घंटे सातों दिन पानी देने की योजना भी स्मार्ट सिटी कंपनी के लचर कामकाज का शिकार हो गई है। शहर की इस महत्वपूर्ण परियोजना के तहत शुरुआती दौर में एबीडी क्षेत्र में शामिल राइट टाउन, नेपियर टाउन और गोल बाजार क्षेत्र के दस हजार घरों में चौबीस घंटे सातों दिन पानी देने का दावा किया जा रहा था। बाद में इसे दो चरणों में बांट दिया गया। कहा गया कि पहले चरण में पांच हजार घरों को ही योजना से जोड़ा जाएगा, लेकिन स्मार्ट सिटी के धीमे और लचर कार्य के चलते पांच हजार की जगह अब महज तीन हजार पाँच सौ घरों को ही चौबीस घंटे सातों दिन पानी मिल पाएगा, क्योंकि पिछले करीब साढ़े तीन वर्ष बाद भी परियोजना के तहत अब पानी की नई पाइपलाइन बिछाने और उसे घरों से जोड़ने का काम पूरा नहीं हो पाया है। पच्चीस साल तक ले सकते हैं फ्री बिजली का लाभ। अपने घर की छत पर सोलर पैनल लगवाकर करीब 25 साल तक बिजली के बिल से छुटकारा पा सकते हैं। इस योजना के अंतर्गत आपको सोलर पैनल लगवाने के लिए सरकार की ओर से सब्सिडी दी जाएगी और बचा हुआ पैसा जो आप सोलर पैनल लगवाने में खर्च करेंगे वह पांच साल के अंदर कवर हो जाएगा। इसके बाद अगले 20 साल तक आप फ्री बिजली का लाभ प्राप्त कर सकेंगे। सोलर पैनल लगवाने के बाद आप बहुत ही कम खर्च पर चौबीस घंटे बिजली की सुविधा का आनंद ले सकेंगे। धान, ज्वार, बाजरा बेचने के लिए 15 अक्टूबर तक कराएं पंजीकरण। मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य के किसानों की खरीफ फसलों धान, ज्वार और बाजरा से प्राप्त उपज खरीदने के लिए पंजीकरण शुरू कर दिया है। किसान ऑनलाइन व ऑफलाइन माध्यम से 15 अक्टूबर तक पंजीकरण करके अपनी फसल न्यूनतम समर्थन मूल्य पर बेच सकते हैं। अठारह जिलों में बौछारों की संभावना। मौसम विभाग के वैज्ञानिकों का मानना है कि मौसम फिलहाल तो साफ है, पर दो तीन दिन बाद फिर प्रदेश के कुछ इलाकों में तेज बारिश हो सकती है। इसके पीछे नोरू तूफान को माना जा रहा है। जानकार बता रहे हैं कि वियतनाम की ओर से आने वाला बेहद शक्तिशाली चक्रवात टाइफून नोरू थाईलैंड पहुंच गया है। एसोसिएटेड साइक्लोनिक सर्कुलेशन आज एक अक्टूबर को पूर्वोत्तर बंगाल की खाड़ी में प्रवेश करेगा, यानी ये तूफान आज भारत की जमीन से टकराएगा। इस तूफान के कारण बादल उठेंगे और मध्य प्रदेश सहित भारत के कई राज्यों में बेमौसम बरसात होगी।
ये तो थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। धन्यवाद।